गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। आज का टॉपिक है बच्चों division in algebraic expression, Hindi में इसे बीजीय व्यंजकों का भाग कहेंगे। ये टॉपिक बच्चों Navodaya विद्यालय प्रवेश परीक्षा, साथ ही विद्या ज्ञान तथा राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा, इन तीनों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा एक कॉन्सेप्ट बनाता है, इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। तो आइए आज हम देखेंगे शून्येतर शेषफल यानी कि जो नॉन जीरो रिमाइंडर आता है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। बच्चों आपको पता है हमने छोटी कक्षाओं में पढ़ा है भाग देते समय। मान लीजिए कि हमें तीन को ये तीन भाग देगा सात को, ठीक है। तो यहाँ देखिए कितने बार में कटेगा, थ्री टू या सिक्स, तो यहाँ शेषफल बचा कि नहीं बचा? तो यही आपका देखिए शून्येतर शेषफल है। जब यहाँ पर जीरो ना आए तो ये नॉन जीरो रिमाइंडर का केस बनता है। लेकिन आज ये हम लोग पढ़ेंगे बीजीय व्यंजकों के लिए, इसको पढ़ेंगे कि शून्येतर शेषफल स्थिति कैसे आती है और कैसे हमें भाग देना है। तो इसमें आप ध्यान रखिए कि भाजक के पूर्णतः विभाजित नहीं होगा इस केस में। इस केस में बच्चों आपको पता है ये हमारा जो है बीच वाली जो संख्या है वो भाज्य होती है, जिससे हम भाग देते हैं वो हमारा भाजक होता है, और जो नीचे बचता है वो शेषफल होता है, और जो उत्तर आता है वो हमारा भागफल होता है। ठीक है, तो इसको इसको आप याद रखेंगे कि कहाँ पे किसको किसको क्या कहा जाता है। तो इसमें यह है देखिए भाज्य जो है भाजक से पूर्णतः विभाजित नहीं होगा। ऐसी स्थिति में जब तक भाग की क्रिया चालू रखते हैं तब तक भाजक को छोटा शेषफल नहीं पा जाते हैं। इसको हम स्टार्ट रखेंगे जब तक कि हम छोटा शेषफल नहीं पा जाते हैं। इसी प्रकार इस बीजीय व्यंजकों में बहुपद की स्थिति में भी भाग की क्रिया तब तक चलेगी जब तक शेषफल भाजक से कम घातांक का बहुपद नहीं होता है। ठीक है, तो आइए एक हम उदाहरण लेने जा रहे हैं। ठीक है, इसमें हमें क्या करना है कि fourteen x square plus thirteen x minus fifteen को भाग देना है हमें सेवन एक्स माइनस फोर से। ये तो बच्चों बच्चों हमने एकदम आसान वाला जो हम लोग सीखते थे। अब यहाँ हम लोग बहुपद का सीखने जा रहे हैं कि आखिर इससे हम भाग कैसे देंगे। तो इसमें आप हमेशा ध्यान रखेंगे जब भी ये भाग की क्रिया होगी, आप उत्तर देखिए कहीं पे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर भी लिख सकते हैं, यहाँ पे भी लिख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो जब भी आप भाग दें तो इसमें आप हमेशा अभी संख्या को हम नहीं देखेंगे, अभी हम देखेंगे जो हमारा चर है उस हिसाब से हमें ये डिसाइड करना होगा कि भागफल में हमें क्या लिखना है। ठीक है, तो हम देखते हैं कि अगर हम संख्या को मान लिया हमने दो से गुणा कर दिया तो यहाँ चौदह हो जाएगा, चौदह एक्स हो जाएगा, लेकिन ये इसको हम घटा नहीं पाएंगे। हमें जो है हम संख्याओं को पहले जो भी पद दिए गए हों, ठीक है, जो भी बीजीय व्यंजक दिए हों उनको हम पहले अवरोही क्रम में, चर के अवरोही क्रम में लिख लेते हैं। ठीक है, तो हमें सबसे पहले देखना होगा कि ये एक्स स्क्वायर कैसे हटेगा, इसके बाद इसकी बारी आएगी, इसके बाद इसकी बारी आएगी। ठीक है, तो बारी बारी से देखना है। तो अगर हम देखिए इस संख्या को और एक्स से गुणा करते हैं तो ठीक है ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन सात तो चौदह नहीं हो पा रहा है, तो हमें कोशिश क्या करना है, इसको घटाने की कोशिश करनी है चौदह को। तो इसके लिए हम देखते हैं कि अगर हम सेवन एक्स को अगर हम दो एक्स से गुणा कर देते हैं, पहले एक्स को एक्स के साथ गुणा कीजिए एक्स स्क्वायर हो गया, फिर संख्या को संख्या के साथ गुणा कीजिए चौदह एक्स स्क्वायर, तो ये सेम संख्या आ गई कि नहीं आ गई। तो इसी तरह से ये ढूंढा जाता है कि हम किससे गुणा करें, ठीक है। तो हम यहाँ पे कर रहे हैं टू एक्स से गुणा। तो ये देखिए अभी जो हम संख्या लेंगे इन सबको गुणा करके हमें लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं एक अलग से आपको करके दिखा देता हूँ। Seven x minus four x को हमें दो एक्स से गुणा करना है, ठीक है। तो यहाँ हम गुणा कर रहे हैं, पहले इस संख्या से गुणा करें माइनस एट एक्स और यहाँ चौदह एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये देखिए आ, आ रहा है, ठीक है। तो इस संख्या को हम यहाँ लिखने जा रहे हैं चौदह x square minus eight x. ये कैसे आया आपको पता चला कि मैंने इस संख्या को, और ये जो पद है व्यंजक है, इसको मैंने इससे गुणा किया, टू एक्स से गुणा किया है। अब देखिए यहाँ आपको समझना महत्वपूर्ण है इस क्रिया को। आपको पता है कि घटाने में हम ये जो भाग देते हैं तो यहाँ संख्या घटाई जाती है, तो यहाँ पर भी हम इस बीजीय व्यंजक को यहाँ घटाएंगे, ठीक है। तो कोई चौदह के आगे कोई चिन्ह नहीं है, यहाँ देखिए क्या कौन सा चिन्ह है, प्लस का चिन्ह है। तो हमेशा आपको क्या करना है, जो साइन है उसका जो प्लस है और यहाँ माइनस हम कर रहे हैं वो इससे गुणा होगा, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो अल्टीमेटली हमें यहाँ माइनस करना है। और यहाँ पर भी देखिए पहले से माइनस मौजूद है, ठीक है, पहले से माइनस मौजूद है, तो आपको पता है कि माइनस को अगर माइनस के साथ गुणा करते हैं तो क्या होता है, प्लस होता है। तो हम अल्टीमेटली क्या करेंगे, यहाँ तो देखिए घटाएंगे और यहाँ लेकिन हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। इस कॉन्सेप्ट को आपको बस समझना है, इसको आप ध्यान देंगे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये आपका चौदह चौदह कट गया, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम घटाएंगे नहीं, क्यों, अभी मैंने बताया कि देखिए यहाँ जो साइन होता है पहले से पूरी क्रिया को हमें यहाँ घटाना है, तो इस वाले सिंबल से ये गुणा होगा। तो जब हमने गुणा किया माइनस को माइनस के साथ तो क्या आ गया, प्लस आ गया। तब हम तेरह और आठ को जोड़ेंगे, ठीक है, तेरह आठ जोड़ेंगे तो इक्कीस, और एक्स को ऐसे ही लिख दीजिए, ठीक है। अब नीचे एक संख्या उतरती है तो हमने इसको उतार लिया। अब आ गया आपका इक्कीस एक्स माइनस पंद्रह। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ x है, यहाँ x है पहले से, इसका मतलब हमें केवल वो संख्या ढूंढनी है, उस संख्या से गुणा करना है जिससे ये 21 आ जाए। तो हमें पता है कि सात तरीके 21 होता है, तो हम यहाँ पर हम अब तीन लिखेंगे, इसको जोड़ के लिखेंगे, ठीक है। तो अब इसको गुणा कीजिए, ये हो गया माइनस बारह। पुनः हम इसको क्या करेंगे, हम आपको घटाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए घटाएंगे, यहाँ क्या करेंगे लेकिन जोड़ेंगे, क्यों, क्योंकि फिर से देखिए घटाने की क्रिया करेंगे तो इससे ये गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस होता है। तो ये देखिए पूरी तरह से कट गया, पंद्रह में से बारह गया तो तीन आता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि माइनस पंद्रह बड़ा है तो यहाँ माइनस का हम चिन्ह लगा दिए। तो ये देखिए आपका शेषफल बचा है। तो इस तरह से ये देखिए बच्चों ये उत्तर आ गया है। इसमें आपका जो शेषफल है वो माइनस तीन है, ठीक है। भागफल क्या है आपका, टू एक्स प्लस थ्री है, भागफल आपका ये हो गया।
ठीक है, और आपका भाज्य आपको पता है, भाज्य आपका ये वाला है, ठीक है, और भाजक आपका ये है, और ये आपका शेषफल हो गया। दिक्कत बच्चों, गलती बस यही होती है, साइन वाले में गलती होती है। अगर आप साइन का ध्यान रखेंगे आप भाग इजीली कर लेंगे। अब देखिए मैंने भाग तो कर दिया भाई, लेकिन क्या ये सही भाग है? जैसे हम इसमें जानते हैं बच्चों क्या होता है, भाज्य बराबर, देखिए इसके लिए मैं कर दे रहा हूँ, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल तीन गुणे दो प्लस शेषफल। तो क्या ये सही है? देख रहा हूँ, हाँ सात इधर है, तीन दूनी छः और ये सात, हाँ भाई एकदम सही है, ठीक है। तो यही नियम क्या इस बीजीय व्यंजक के लिए भी अप्लाई हो रहा है? तो इसके लिए हम इसको हम अभी वेरीफाई करेंगे, सत्यापित करेंगे कि भाई ये सही है कि नहीं है, ठीक है। तो ये हमें पता है कि भाज्य तो ऑलरेडी है। अब हमें इस भाजक, आपको पता है फॉर्मूला मैं लिख दे रहा हूँ, आपका फॉर्मूला है भाज्य बराबर, इसको बच्चों मैं पॉज करके लिख दे रहा हूँ ताकि आपका समय कम नुकसान जाए। भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। इसको इंग्लिश में कहेंगे बच्चों, ये डिविडेंड जो बीच वाली संख्या होती है इसको डिविडेंड कहते हैं, और जिससे भाग दिया जाता है उसको डिवाइज़र कहते हैं। क्वासेंट जो उत्तर आए हमारा, जैसे इसमें देखिए भागफल है ना, वही चीज़ क्वासेंट है, और शेषफल हमारा रिमाइंडर है। तो जो इंग्लिश बच्चा जानना चाहते हैं वो इस, इससे भी समझ सकते हैं कि कैसे। अब आइए इसे हमें वेरीफाई करना है। वेरीफाई मतलब कि जो हमारी ये देखिए हमारे लेफ्ट हैंड साइड है, तो इसको left hand side, left hand side बराबर के चिन्ह, और ये राइट हैंड साइड है हमारे दाहिने हाथ की तरफ है, तो राइट हैंड साइड। अगर ये हमने प्रूफ कर दिया कि बाएँ तरफ और दाएँ तरफ दोनों बराबर है, तो ये हम सत्यापित कर देंगे कि जो हमने भाग किया है वो एकदम सही किया है, ठीक है। तो इसमें हमें यही प्रूफ करना है, left hand side is equal to right hand side. तो हम देखिए हमें बस ये निकालना है कि जो हम गुणा करेंगे और इसको शेषफल जोड़ेंगे, ठीक है, ये इसी भाज्य के बराबर आएगा। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि भाज्य को पहले हम लिख लें, भा, ये भाजक लिख लेते हैं सेवन एक्स माइनस फोर गुणा होगा भागफल से, हमारा भागफल आया two x plus three plus शेषफल, तो हम अभी माइनस है तो इसको हम अभी ब्रैकेट में रखेंगे, ठीक है। तब हम गुणा करने जा रहे हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा इस पर। सेवन एक्स, अब हम बारी बारी से गुणा करेंगे, यहाँ ब्रैकेट में लिख लेते हैं टू एक्स प्लस थ्री, फिर माइनस है माइनस का चिन्ह, चार, two x plus three plus bracket minus three, ठीक है। अब देखिए गुणा कर रहा हूँ इसको मैं, सेवन टू ज़ा fourteen, fourteen x square plus twenty one x minus, अब ये देखिए यहाँ प्लस था, ठीक है, तो ये माइनस प्लस क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है, एट एक्स माइनस ट्वेल्व, ये भी देखिए माइनस प्लस माइनस, तो संख्या मतलब गुणा करती है, और ये माइनस थ्री। अब इसको और हल करते हैं हम लोग, fourteen x square अब 21 में से आठ गया कितना आएगा, तेरह, तेरह एक्स, और बारह और तीन माइनस पंद्रह हो गया। तो ये देखिए भाजक के बराबर एकदम आ गया कि नहीं आ गया, चौदह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स माइनस पंद्रह, ठीक है। तो ये देखिए भाजक के बराबर आ गया, तो हमने प्रूफ कर दिया कि नहीं कर दिया कि left hand side is equal to right hand side, ठीक है। तो इसमें आपको बस हमें सत्यापित करना था कि जो हम भाग किए हैं वो एकदम सही है, ठीक है। तो इस तरह से आप सत्यापित करके अपने भाग को वेरीफाई कर सकते हैं। बच्चों ये परिमेय व्यंजक को समझिए, रैशनल एक्सप्रेशन को समझिए। आपको पता है कि कोई भी संख्या अगर हम ऐसे लिखते हैं, पाँच बटा दो लिखते हैं, तो नीचे वाली संख्या हमेशा ऊपर वाली संख्या को भाग देती है, ठीक है। तो इसके हमने परिमेय फॉर्म में लिख दिया है बीजीय व्यंजक को। तो ये x प्लस ए जो है ऊपर वाला जो बीजीय व्यंजक है उसको भाग दे रहा है, इसका उत्तर x प्लस बी आएगा, ठीक है। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा अगर हम इसको इससे गुणा करते हैं, क्योंकि उत्तर ये आया, शेषफल देखिए कुछ और दिख नहीं रहा है, तो हम गुणा करते हैं तो ये वाला हमें मिलना चाहिए। तो जब हम इसको किसी भी बीजीय व्यंजक को परिमेय फॉर्म में, रैशनल एक्सप्रेशन फॉर्म में लिख देते हैं, तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपके सामने मैं देखिए इसको गुणा करके दिखा रहा हूँ कि ये उत्तर जो है आपका यही आएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए बारी बारी से हम करें, x ले लें इसका, फिर इसको ब्रैकेट में यहाँ पे अलग से लिख दें, फिर प्लस का साइन प्लस ए, फिर इसको हम फिर से यहाँ पर गुणा कर दें इसके साथ। तो हम देखते हैं, ये देखिए x square plus b x plus a x plus a b, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये आ गया एक्स स्क्वायर। अब हम एक्स कॉमन ले लेते हैं दोनों में, ठीक है, यहाँ प्लस का साइन, तो क्या आ जाएगा ए प्लस बी, एक्स बाहर हो गया प्लस ए बी। तो ये आप देखिए यही एक्सप्रेशन मिला कि नहीं मिला ऊपर वाला, ठीक है। तो इस तरह से हम किसी भी बीजीय व्यंजक को परिमेय फॉर्म में भी ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। इसके ढेरों उदाहरण हैं, कोई भी आप उदाहरण लिख सकते हैं किसी भी संख्या को लेकर, जैसे x square plus eight x minus eleven बटा एक्स प्लस थ्री। इसका मतलब हमेशा ध्यान दीजिएगा कि ये वाली जो बीजीय व्यंजक है, ठीक है, ऊपर वाले को क्या कर रहा है, भाग दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह से इसको समझ के चलेंगे आप। बच्चों ये बहुपदों के घातांक, इसको भी समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल, कोई भी अगर बहुपद दे दिया गया उसके घातांक क्या है उस पर भी क्वेश्चंस आते हैं, बनते हैं, उसी के ऊपर हम भाग करते हैं, उसी से हम लोग गुणा भी समझते हैं। तो देखिए दो स्थिति बनती है बहुपद की। अगर घात ज्ञात करने के लिए बहुपद के चर की सबसे बड़ी घात देखते हैं। जैसे एक उदाहरण ले रहा हूँ आपके सामने मैं, four x to the power four minus three x cube plus Four x to the four minus three x cube plus two x plus five, ठीक है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि जो x to the power four है उसकी घात जो चार है सबसे बड़ा है, यहाँ पे तो तीन है, यहाँ पर कोई नहीं है तो यहाँ यहाँ क्या है, एक है, ठीक है। तो इस तरह से इस बहुपद की घात, इस पॉलिनोमियल की घात कितनी है, सबसे बड़ी घात जो है वो चार है। तो अगर आए कि इस बहुपद के घातांक क्या है या डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल क्या है, तो इसका उत्तर क्या होगा, चार होगा। कभी कभी ये एमसीक्यू में भी आ जाता है, ठीक है, जब आप राष्ट्रीय आय की परीक्षा देते हैं या कोई भी कि इसकी घात क्या है, तो इसमें आप एकदम कंफर्म रहेंगे कि जिसका पावर सबसे ज़्यादा रहेगा, जिस चर का पावर सबसे ज़्यादा रहेगा उस वही उसका उत्तर होगा। लेकिन मान लीजिए कि यदि बहुपद में दो या दो से अधिक चर का गुणन हो, तब हम उस स्थिति में क्या करेंगे, घातों का योग करेंगे, और यदि सबसे बड़ी घात है तो वही उसका घात होगा, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल आपके सामने मैं ले रहा हूँ, देखिए फिर से, four x square y plus four x y minus three x cube y square. तो इसमें आप ध्यान देंगे कि इस बहुपद में, इस पॉलिनोमियल में एक्स वाई की घातों का हम योग करेंगे, एक्स वाई की जो घात है उसको हम प्लस करेंगे, ठीक है। तो इस केस में हम देखते हैं कि यहाँ पर तो दो है और वाई पे कुछ नहीं है, तो मैं बोला हूँ जिस भी चर पे ना हो तो आप जान लीजिए वहाँ पे वन है, तो टू प्लस वन थ्री है इसकी घात। यहाँ कितनी है, वन और वन टू है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कितना है, थ्री और टू फाइव है, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पर, अतः यहाँ पाँच सबसे बड़ा है, अतः इस बहुपद का जो पॉलिनोमियल का घात कितना होगा, पाँच होगा। तो ये बच्चों एकदम कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है, कि कैसे हम बहुपद की घात निकालते हैं, ठीक है। इसमें देखिए एक ही चर था और इसमें दो चर थे, दोनों कंडीशन मैंने आपको समझा दिए हैं। अब मैं आगे के वीडियोज़ में आपको कुछ और प्रश्नों को बताऊंगा। थैंक यू बच्चों, थैंक यू वेरी मच.